ये कैसी भाषा है जो आप लोग बर्दाश्त कर रहे हैं? कभी ये विभीषण कहते हैं, कभी आपको आरएसएस का छोटा रिचार्ज कहते हैं, क्या है ये?
देखिए ब्रजेश जी, पहली चीज़ तो आम आदमी पार्टी के जो राष्ट्रीय संयोजक आदरणीय अरविंद केजरीवाल जी हैं, प्रभु श्री राम जी के और बजरंग बली के परम भक्त हैं। और आपको पता है कि दिल्ली हिंदुस्तान के अंदर एकमात्र राज्य है जहां पर जहां पर अरविंद केजरीवाल जी ने दिल्ली के बुजुर्गों के लिए तीर्थ यात्रा मुफ्त की शुरू की है और अयोध्या भी आपको पता है वहां के दिल्ली के बुजुर्ग दर्शन करके गए हैं।
अच्छा, ये कब हुआ भाई साहब?
अरविंद केजरीवाल जी अपना पर्चा, पहला पर्चा जब दाखिल करने गए थे पहली बार चुनाव में, तब भी वो हनुमान जी का दर्शन करके उनका आशीर्वाद लेकर गए थे।
तो ये आसिम वकार को कह दो नोट करते चलेंगे।
तो नहीं नहीं, अब आसिम वकार साहब के लिए मैं क्या बोलूं, हमारे बड़े भाई हैं, लेकिन जिस शख्स को जो तीन बार चुना हुआ मुख्यमंत्री है, जहां पर वहां की जनता चाहे वह हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, सब झोली भर भर के वोट देते हैं, क्योंकि अरविंद केजरीवाल जी जहां राम राज्य की परिकल्पना जो है, जो, जो जिसको एक तरीके से हम कह सकते हैं कि राम राज्य को असली में अगर कहीं हिंदुस्तान में स्थापित किया तो अरविंद केजरीवाल केजरीवाल जी ने दिल्ली के अंदर करके दिखाया। अगर बिजली फ्री होती तो मुस्लिम को भी मिलती, हिंदू, सिख, ईसाई सबको मिलती है, और पानी फ्री होती, बस की यात्रा है, अस्पताल की व्यवस्था है, तो सारे लोगों के लिए करते हैं। अब ओवैसी साहब ने जो इस बात को बोला, देखिए ये बात तो सही है कि भारतीय जनता पार्टी इस बात को जानती है कि चाहे वह धर्म की बात हो, राष्ट्र की बात हो या विकास की बात हो, भारतीय जनता पार्टी कभी भी one to one Arvind Kejriwal ji Aam Aadmi पार्टी से, मैं आ रहा हूं, मैं सर उसी पे आ रहा हूं, सर उसी पे आ रहा हूं, सर उस सर उसी पे आ रहा हूं, सर मैं आपको कनेक्ट कर रहा हूं, आप समझिए इस बात को कि Bharatiya Janata party one to one Aam Aadmi party से भिड़ ही नहीं सकती किसी मुद्दे पे, इसलिए उनके सबसे बड़े स्टार प्रचारक और भारतीय जनता पार्टी की बड़ा रिचार्ज ओवैसी साहब को आगे कर देती है।
अरे ओवैसी पर आइए, छोटा रिचार्ज कह रहे हैं ना, आपको बीजेपी की फिक्र है, अगला आदमी गाली दे रहा है आपको। कौन कौन एक बार फिर से बोल,
उनके सबसे बड़े स्टार प्रचारक, क्यों मैं कह रहा हूं इसको मैं बता रहा हूं, और बड़ा रिचार्ज इसलिए मैं कह रहा हूं कि पूरे हिंदुस्तान में ईडी और सीबीआई पंचानवे परसेंट विपक्षी नेताओं के ऊपर कमर मुकदमे कर रही है, सबको उठाकर अंदर जेल के अंदर अंदर डाल रही है।
रिचार्ज क्यों बोला उन्हें?
ओवैसी साहब और उनकी पार्टी आए दिन जो अनर्गल बयानबाजी करती है, आप बताइए, नहीं नहीं आप बताइए, आज तक एक भी मुकदमा ओवैसी साहब के ऊपर हुआ या ओवैसी साहब ने अपनी विधानसभा में जहां उनकी सत्ता है किसी भी किसी भी मुस्लिम समाज के बुजुर्गों को कहीं यात्रा कराने के लिए भेजा हो, हज कराने के लिए भेजा हो, तो आप बड़ी बड़ी बातें कर लीजिए, जो कि बैकअप में भाजपा है आपके लिए, फंडिंग करने के लिए आपके पास में है, सब कुछ है।
तो कोई अपराध नहीं किया होगा, अनावश्यक जेल भेज दे कोई, क्या बात कर रहे हो?
और ये देश का मुसलमान भी इस बात को समझता है कि कौन हमारे विकास की बात कर रहा है, कौन हमारे बच्चों की शिक्षा की बात कर रहा है। ओवैसी साहब कभी आप देख लीजिए, कभी उनके,
नहीं, मैं टोका उनको, विभीषण की बात कर रहे थे, मैंने तब भी टोका उनको,
मैं वही कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी के स्टार प्रचारक हैं, समय समय पर अभी UTTAR PRADEsh के अंदर जब चुनाव होगा तो आप देखिएगा, नहीं हम बौखला नहीं गए, वो वो मैं मैं इसलिए कह रहा हूं कि भाजपा सीधा नहीं लड़ सकती है आम आदमी पार्टी अरविंद केजरीवाल जी से, इसलिए कहीं कभी वो ओवैसी को आगे ला देती है, कभी किसी और को आगे ला देती है।
तो ये क्यों बौखला गए आपके ऊपर? वो बौखलाए।
ये भारतीय जनता पार्टी इस बात को अच्छे से जानती है। और आज तकलीफ बस इस बात की है कि हम लोग जब वहां सुंदरकांड कर रहे हैं तो हम वहां पे कोई बैनर कोई कुछ है नहीं, कोई पॉलिटिकल कार्यक्रम नहीं कर रहे हैं हम भाजपा।
आप क्यों सुंदर, एक सेकंड एक सेकंड, ये भाई आप एक पॉलिटिकल पार्टी हो ना, ये आप सुंदरकांड क्यों कर रहे हो?
अरे भाई, हमारी आस्था, हमारी आस्था है।
आपसे क्या मतलब है? आप विकास की बात करो, शिक्षा रोजगार की, सुंदरकांड के लिए पुजारी हैं, धार्मिक लोग हैं, अपना करेंगे, आप क्यों कर रहे हो?
नहीं नहीं, देखिए अरविंद केजरीवाल जी हनुमान जी के परम भक्त हैं और आप इस बात को समझिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो, जो मैं सुल्तानपुर से आता हूं, जहां पे विजेथुआ धाम है, जहां पर कालनेमी फर्जी राम भक्त का कालनेमी का वध हनुमान जी ने किया था और अरविंद केजरीवाल जी उनके भक्त हैं।
अरे
तो इस बात को समझ लें, जितने हिंदुस्तान के अंदर फर्जी राम भक्त बनकर घूम रहे हैं, जो धर्म के ठेकेदार बने हुए हैं, चाहे वह मुस्लिम समाज के हो चाहे वह हिंदू समाज के हो, जो धर्म के ठेकेदार, जो।
हम्म यही बात संजय चौधरी नहीं समझ रहे। जब मैं उनसे कह रहा था कि राजनीति में बिहेवियरल थॉट और पूरा थॉट प्रोसेस ही बदल चुका है, नैरेटिव ही बदल चुका है। अब देखो जैसे आप छाती ठोक के कह रहे हो, दीपक रंजन अभी कह रहे थे कि बिना सुंदरकांड निकलता नहीं हूं घर से। यही तो मैं बात कर रहा हूं और मैं कोई रॉकेट साइंस थोड़ी डिस्कस कर रहा था। प्रियंका गुप्ता जी को मैं इनवाइट।